नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों इंडियन एयरफोर्स के तरफ से एक्स और वाई ग्रुप, जिसको बोलते हैं साइंस और OTHER THAN SCIENCE SUBJECT के लिए वैकेंसी निकल चुकी है और आज से फॉर्म भराना भी शुरू हो चुका है। संपूर्ण जानकारी आपको देंगे, कौन कौन फॉर्म को भर सकता है, age, salary, syllabus, selection process क्या होता है, सारा कुछ आपको बताते हैं। पहले ध्यान रखिएगा ये वैकेंसी ऑल इंडिया कैंडिडेट इस फॉर्म को भर पाएंगे, ठीक है। चलिए पूरा डिटेल्स आपको बताते हैं। आप चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, अगर चैनल को आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो हम लेटेस्ट वैकेंसी का आपको अपडेट प्रोवाइड करवाते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये इनटेक एक दो हज़ार पच्चीस आपका होने वाला है। टोटल इसमें दोस्तों पोस्ट कितना है, 3500 पोस्ट होता है। देखो अभी शो नहीं करेगा, आप लोग देखोगे तो मतलब पिछला वैकेंसी जितना भी देखा इसका फिक्स रहता है 3500, ठीक है। आज से स्टार्ट है 17 जनवरी से 6 फरवरी इसका लास्ट डेट रखा गया है। 550 रुपये आपका लगेगा फॉर्म अप्लाई करते समय। और इसका एग्जाम डेट भी ऑलरेडी है कि 17 मार्च का पेपर होगा। तो आज से दोस्तों कितना लगभग लगभग बोल दो, 2 महीने एग्जैक्ट, तो 2 महीने बाद आपका एग्जाम है। तो भैया तैयारी आपको अभी से करनी है, ठीक है। अब इसमें एज कितना लगता है भैया, 17.5 से 21। अब डेट ऑफ बर्थ से समझिए, बाकी सारा बताते हैं हम। अगर आपका जन्म 2/1/2004 से लेकर 2/7/2007 के बीच में है तो आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। क्लियर है। क्वालिफिकेशन क्या चाहिए इसमें दोस्तों, तीन अलग अलग प्रकार का पोस्ट है। एक बोलते हैं जिसको साइंस ग्रुप हो गया, जिसको एक्स आप बोल सकते हो एक्स ग्रुप, एक वाई ग्रुप होता है, और एक्स वाई दोनों के लिए भी आप साथ में भी भर सकते हो। तो ये दोस्तों ध्यान रखिएगा, तीनों का अलग अलग क्वालिफिकेशन है, समझिएगा ध्यान से। सबसे पहले दोस्तों एक्स ग्रुप, जिसको साइंस सब्जेक्ट बोलते हैं, इसका क्वालिफिकेशन 10+2 यानी 12वीं आपका होना चाहिए, और 12वीं में आपका मैथ, फिजिक्स और इंग्लिश सब्जेक्ट होना चाहिए। साथ में इनमें आपका 50% मार्क्स भी होना चाहिए और इंग्लिश में भी आपका 50% होना चाहिए, तभी आप भर सकते हो। अगर साइंस से आप नहीं हो, मान के चलो मैथ फिजिक्स नहीं है आपका, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप भरो OTHER THAN SCIENCE SUBJECT यानी वाई ग्रुप के लिए। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, ओनली 12वीं पास, बस 12वीं में आपका 50% होना चाहिए और इंग्लिश आपका सब्जेक्ट होना चाहिए। तो 12वीं में सभी का इंग्लिश होता है भाई, इसमें साइंस का कोई जरूरत नहीं है, तो वाई ग्रुप के लिए आप लोग भर सकते हो, ठीक है। अब देखो इसका सिलेक्शन प्रोसेस, पहले आपका एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट ऑनलाइन होता है, फिर आपका फिजिकल, फिर आपका मेडिकल होता है, ठीक है। अब देखिए इसका सिलेबस क्या है, साइंस सब्जेक्ट। अब आप, आप लोग पूछोगे सर हम साइंस से हैं, तो साइंस हो तो भैया आप दोनों के लिए आपका पास, मतलब आप साइंस से हो तो एक्स ग्रुप के लिए भर सकते हो, वाई ग्रुप के लिए भी भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आप सिलेबस समझाता हूं आपको। अगर आप दोस्तों एक्स ग्रुप के लिए भरोगे साइंस सब्जेक्ट, जिसमें आपका साठ, सत्तर क्वेश्चन साठ मिनट का समय और आपका वन बाई फोर निगेटिव है। इंग्लिश से आपका 20 क्वेश्चन है, फिजिक्स से 25 और मैथ से आपका 25, ठीक है। OTHER THAN SCIENCE SUBJECT इसका दोस्तों ये हो गया आपका वाई ग्रुप, ठीक है, वाई ग्रुप, ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मैंने लिख दिया। इसमें 50 क्वेश्चन ही मात्र पूछा जाता है। अब इतना कम पहली बार आप लोग देखोगे ना कि भैया बहुत तो पचासी क्वेश्चन है, हाँ पचासी क्वेश्चन होता है, पैंतालीस मिनट का समय, same one by four negative जिसको जीरो पॉइंट टू भी बोल सकते हो। इंग्लिश आपका बीस क्वेश्चन हो गया, ठीक है, इंग्लिश से बीस क्वेश्चन, और दोस्तों आपका रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस इससे तीस क्वेश्चन, जिसको दोस्तों रागा बोलते हैं, ठीक है। तो इंग्लिश बीस और रीजनिंग प्लस आपका जीके जीएस जिसको जनरल अवेयरनेस भी बोल सकते हो तीस क्वेश्चन, ये होता है दोस्तों वाई ग्रुप का सिलेबस, ठीक है। अब देखो दोस्तों अगर आप दोनों के लिए भरना चाहते हो Science और OTHER THAN SCIENCE and X और वाई दोनों ग्रुप के लिए, इसमें क्या आपका क्या रहेगा, बीस क्वेश्चन इंग्लिश से, फिजिक्स से पच्चीस, मैथ से पच्चीस, जीके और रीजनिंग मिला के आपका तीस क्वेश्चन, टोटल आपका हंड्रेड क्वेश्चन हो गया, पचासी मिनट का समय, सेम वन बी फोर निगेटिव। तो ये दोस्तों आप लोगों ने सिलेबस देख लिया।
सिलेबस तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया। अब इसकी तैयारी आपको चक्षु पब्लिकेशन की बुक से करनी है, ठीक है। ये जो आप बुक देख रहे हो ना, न्यूनतम पैटर्न और सिलेबस पर आधारित दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन का बुक है। ये आपका Science और OTHER THAN SCIENCE यानी दोस्तों एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप दोनों के लिए बुक होने वाला है। इसमें पच्चीस प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड करवाया गया है और चौबीस सौ पचास से भी ज़्यादा बहुवैकल्पिक प्रश्न भी इसको प्रोवाइड करवाया गया इस बुक में, ठीक है। तो आपको आपका अच्छा खासा तैयारी हो जाएगा इस बुक से, ठीक है। साथ में दोस्तों चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आपको ले लेना है ताकि तैयारी आपको और मजबूत हो जाए। ये जो आप देख रहे हो ना, इसमें पचास प्रैक्टिस सेट है और इसमें आपको चालीस प्रैक्टिस सेट। ये विज्ञान विषय हो गया, ये गैर विज्ञान विषय हो गया। और दोस्तों ऑलरेडी मैंने आपको विज्ञान और गैर विज्ञान विषय का बुक बता दिया, यानी दोस्तों एक्स ग्रुप के लिए भरो, वाई ग्रुप के लिए भरो या एक्स और वाई दोनों के लिए भरो, तो सबके लिए चक्षु पब्लिकेशन का बुक आता है। इन तीनों बुक्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक वहां से ऑनलाइन ले सकते हो या नदी की दुकान पर उपलब्ध है वहां से भी ले सकते हो।
अब आपके मन में सवाल आएगा, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि सर हम दोनों पोस्ट लिए भर सकते हैं कि नहीं, हम Science हैं तो Science से आप हो तो आप भैया अगर दोनों पोस्ट के लिए भरोगे तो ये आपका एग्जाम का पैटर्न रहेगा, अगर आप वाई केवल भरोगे तो ये रहेगा, एक्स भरोगे तो ये रहेगा, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। फिर से बताता हूँ, देखो दोस्तों अगर आप केवल SCIENCE सब्जेक्ट यानी फिजिक्स जिसमें आपका होना चाहिए ट्वेल्थ में और मैथ होना चाहिए, इसमें भरोगे केवल तो ये सब्जेक्ट है। अगर वाई जो केवल ट्वेल्थ पास पे है, कोई Science वगैरह कोई भी सब्जेक्ट हो तो आप लोग ये भरोगे। अगर दोस्तों आप दोनों पोस्ट के लिए भरोगे, दोनों कौन भर सकता है, जिसके पास Science हो तो ये दोनों के लिए भर सकता है, तो ये आपका सिलेबस रहेगा। क्लियर है? चलो तो ये आप लोगों ने देख लिया।
अब देखिए दोस्तों इसका कट ऑफ कितना कम जाता है या ज़्यादा जाता है आपको आइडिया लगेगा। देखो पाँच साल का पिछला वैकेंसी का हम कट ऑफ आपको बता रहे हैं एक्स और वाई का। साल दो हज़ार सत्रह सबसे पहले चल, चलते हैं, मात्र बत्तीस नंबर पर सिलेक्शन हुआ है एक्स ग्रुप में, समझ रहे हो ना, बत्तीस नंबर, और चौंतीस नंबर वाई ग्रुप में गया है, ठीक है। साल दो हज़ार अठारह की बात करें तो सत्ताईस पॉइंट सात पाँच आपका एक्स ग्रुप का कटअप गया था और वाई ग्रुप का बत्तीस पॉइंट सात पाँच। और साल दो हज़ार उन्नीस में जैसे ही बढ़ते हैं दोस्तों तो छत्तीस पॉइंट दो पाँच और सैंतीस पॉइंट दो पाँच तक कट ऑफ बढ़ा है दोस्तों। अब दिन प्रतिदिन देखो कट ऑफ कितना बढ़ रहा है। एक्स ग्रुप का देखोगे तो बत्तीस से सत्ताईस हुआ, सत्ताईस से छत्तीस हुआ और लेटेस्ट दो हज़ार बीस में तैंतालीस चला गया है दोस्तों, समझ रहे हो ना। तो कट ऑफ एक्स ग्रुप का निरंतर बढ़ रहा है दोस्तों।
इस बार भी आपको टारगेट रखना है भैया 45 प्लस, ठीक है। वाई ग्रुप का अगर बात करें तो भैया चौंतीस से बत्तीस, बत्तीस से सैंतीस पॉइंट फाइव और दोस्तों फिर घट गया है, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि प्रश्न का लेवल ज़्यादा मतलब कठिन हो, इस कारण कम आपको वाई ग्रुप में देखने को मिल रहा है। ये दोस्तों थोड़ा बहुत आपको आइडिया लगा होगा। आपको टारगेट क्या करना है, कम से कम कट ऑफ को देखते हुए 45 प्लस, ठीक है, इससे भी ज़्यादा, क्योंकि फाइनल मेरिट भी आपको बनाना है, तो भैया आपको 50 तक टारगेट करना है कि भैया हम करके आए सही सही, ठीक है। बाकी वाई ग्रुप का आपको 35 प्लस है आपको करने का टारगेट रखना है। ये दोस्तों कट ऑफ इसलिए मैंने आपको बताया ना कि बहुत सारे बच्चे हमसे पूछते हैं कि सर कट ऑफ भी बता दिया करो, तो कट ऑफ से आपको क्लियर जानकारी मिल गई होगी, ठीक है। तो आप उसी के अकॉर्डिंग तैयारी करो और प्रैक्टिस सेट ले लीजिएगा, उससे आपको अच्छा खासा तैयारी भी हो जाएगा। और प्रीवियस सेट भी आपको लगाना है, और आप प्रीवियस सेट ऑलरेडी आप लगा रहे हो तो कमेंट में बताइएगा कितना आपका सही हो रहा है।
अब देखिए दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले फिजिकल के डिटेल्स हम आपको बताते हैं। देखो हाइट दोस्तों आपका एक सौ बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, फीमेल का एक सौ बावन सेंटीमीटर, चेस्ट आपका ये सतहत्तर पाँच फुलाना होता है, ठीक है। बाकी ये आपका रनिंग है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर, सात मिनट का समय है, फीमेल का आठ मिनट का समय है। पुशअप दस करना होगा, एक मिनट के लिए समय मिलता है। सिटअप आपका दस, ये आपका स्क्वाट्स बीस करना है, फीमेल का दस एक मिनट तीस सेकंड है, पंद्रह एक मिनट है, ठीक है। तो ये तो बेसिक डिटेल्स है। अब आप लोग पूछोगे सर इसमें सैलरी कितना मिलेगा। देखो ये जो वैकेंसी है Indian Airforce Agniveer अग्निपथ योजना के तहत आपको पता है कि सारा वैकेंसी कर दी गई है। इसमें दोस्तों पहला साल अगर हम बात करें ना, फर्स्ट ईयर की आपको सैलरी कितना मिलेगा, तीस हजार आपका फर्स्ट ईयर का सैलरी रहेगा। दूसरे साल दोस्तों आपका सैलरी आपका तैंतीस हजार दूसरे साल सैलरी रहेगा। थर्ड ईयर आपका दोस्तों ये सैलरी कितना जाएगा, ये छत्तीस हजार पाँच सौ आपका सैलरी जाएगा। और लास्ट और फोर्थ ईयर में आपका सैलरी दोस्तों चालीस हजार आपका सैलरी, ये सैलरी है आपका। इसके बाद आपको जो वर्तमान की स्थिति है 25% को आगे परमानेंट किया जाएगा। अग्निवीर का फर्स्ट बैच खत्म होने वाला है, दो सालों में दोस्तों निकल जाएगा, तो उस टाइम पता चलेगा एग्जैक्ट में कितना बच्चों को ये लोग रख रहे हैं। फायदा ये होता है ना दोस्तों, अदर्स जो वैकेंसी है उसमें आपको बेनिफिट, आपको रिजर्व, आ, मतलब रिजर्वेशन दिया जाता है। जैसे अगर आप दोस्तों कोई भी एस एस सी जी डी के थ्रू जो वैकेंसी होती है ना अर्धसैनिक बलों में, तो उसमें दोस्तों आरक्षण है, सभी विभागों में आरक्षण कर दिया गया है अग्निवीरों के लिए। तो ये दोस्तों आपका ध्यान रखिएगा, आप लोग ट्राई जरूर करना, जरूर भरना। अब इसमें आप लोग पूछोगे कि सर चलिए सब है कटा वगैरह सारा कुछ तो आपने बता ही दिया, तो हम फॉर्म भरे कि नहीं। देखो एक तो एज कम इसमें दिया गया, इसमें ज़्यादा कंपटीशन नहीं होता है। क्यों? क्योंकि भैया इसमें जब भैया यंग जनरेशन का बच्चा ही भर पाएगा इतना के बीच जो डेट ऑफ बर्थ है, तो आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। और नॉर्मल क्वालिफिकेशन पे है, ट्वेल्थ पास पे है तो ट्वेल्थ में भर सकते हो, साइंस हो तब भर सकते हो। और बाकी आप लोग जनरली
मैथ तो पढ़ते हो ना, साइंस पढ़ते हो जीके जीएस में, और इंग्लिश भी पढ़ते हो, तो क्या दिक्कत है, रीजनिंग भी पढ़ते हो, तो यही तो सिलेबस है, कोई एक्स्ट्रा है? अगर दोनों के लिए भरोगे तो आपका साइंस का पर्सन हो ही गया, फिजिक्स मैथ हो ही गया, रीजनिंग हो गया, जीके पढ़ते हो और इंग्लिश पढ़ते हो, तो कोई एक्स्ट्रा आपको पढ़ने वाला कोई है नहीं। तो आसानी से भरो, सिलेक्शन ले लो, अच्छा जॉब है। और दोस्तों ये सब सारी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दिया, ठीक है। कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। और बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर एग्जाम कहाँ होगा, आपका जो मतलब स्टेट है ना वहीं पे एग्जाम होगा, ठीक है। फिजिकल के लिए कहीं और बुलाया जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये सारा कुछ हमने आपको जानकारी दे दिया, तो जरूर फॉर्म भरिएगा, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों फिलहाल बस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।